हाय, मैं हूं योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी और उनकी वाइफ ओवर द डेकेड एक दूसरे के साथ है, लेकिन नवाजुद्दीन सिद्दीकी की वाइफ आलिया ने उन पर एक डिवोर्स केस फाइल किया है। उनका मानना यह है कि 2010 से ही उनके बीच में काफ़ी प्रॉब्लम्स चल रही थी। वहीं डिवोर्स केस के साथ साथ नवाजुद्दीन सिद्दीकी को एक नोटिस भी दिया गया है कि आलिया से दूर रहना है। आलिया के लॉयर ने ये तक कह दिया है कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी का अगर 15 दिन के अंदर रिस्पॉन्स नहीं आता है तो उनके खिलाफ लीगल एक्शन भी लिया जा सकता है। कृति सैनन को हम अगली फिल्म मीमी में देखेंगे, जिसमें वो एक सेरोगेसी मदर का रोल निभा रही हैं। वहीं ऐसा कहा जा रहा था कि ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हो सकती है, लेकिन उसके बाद फिल्म मेकर्स ने ये क्लियर कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। कृति ने हाल ही में एक इंटरव्यू में कुछ रिवील किया इस मूवी के बारे में। उन्होंने कहा कि पिछले सारी मूवीज जो उन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में की हैं, उसकी स्क्रिप्ट पढ़ के उन्होंने अच्छे से हाँ की है, लेकिन इस फिल्म के लिए उन्होंने बिना स्क्रिप्ट पढ़े ही हाँ कर दी थी। बॉलीवुड एक्टर शाहिद कपूर और ईशान खट्टर ब्रदर्स हैं और दोनों की जोड़ी काफ़ी अच्छी लगती है। अब ईशान ने भी इस इंडस्ट्री में पैर रख लिया है और दोनों काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। वहीं नीलिमा आजीम ने कुछ रिवील किया। उन्होंने बताया कि जब ईशान पैदा हुए थे तो शाहिद कपूर इतना ज़्यादा खुश हो गए थे कि उन्होंने क्रेजी वाला डांस किया था खुशी के मारे। हाल ही में भूषण कुमार ने ये बताया था कि मूवी सोनू की टीटू की स्वीटी और दे दे प्यार दे दोनों का सीक्वल बनेगा, क्योंकि इन दोनों मूवीज़ को काफ़ी ज़्यादा प्यार मिला है। उनसे फिर से इस बारे में डिटेल में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इस मूवी के सीक्वल तो बनेंगे, लेकिन अभी इस मूवी पर काम शुरू नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि एक अच्छी स्क्रिप्ट मिलनी चाहिए, उसके बाद ही इस मूवी पर काम शुरू होने का हम सोच सकते हैं। केजीएफ चैप्टर 2 के लिए सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। केजीएफ चैप्टर 1 काफ़ी ज़्यादा हिट गई थी। वहीं बताया जा रहा था कि केजीएफ का चैप्टर 2 इस साल अक्टूबर में रिलीज़ होने वाला है, लेकिन कोरोना वायरस के आउटब्रेक के चलते अब कुछ कह नहीं सकते। इसी वजह से फैंस काफ़ी ज़्यादा निराश हो गए थे। लेकिन अब फैंस के लिए एक खुशखबरी आई है कि इस मूवी पर लॉकडाउन के चलते हुए भी प्रोडक्शन का काम शुरू हो चुका है। इसके म्यूजिक और एडिटिंग हो रही है, जिस पर धूमधाम से काम किया जा रहा है। अनिल कपूर और उनकी वाइफ सुनीता को साथ में 36 इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं। अनिल कपूर ने हाल ही में अपने सोशल मीडिया पर एक छोटी सी वॉइस रिकॉर्डिंग डाली, जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने सुनीता को कैसे प्रपोज किया था। उन्होंने बताया कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस थे प्रपोजल से पहले। साथ ही में उन्होंने ये भी बताया कि सब लोग मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन वो लोग प्रपोजल एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट करते हैं। आज सुनीता और अनिल की थर्टी सिक्स मैरिज एनिवर्सरी है।
लास्ट मंथ ही वेटरन एक्टर ऋषि कपूर की डेथ हो गई थी। वहीं उनकी वाइफ नीतू कपूर उनको काफ़ी ज़्यादा याद करती रहती हैं और काफ़ी ज़्यादा अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करती रहती हैं उनके पिक्चर्स। हाल ही में नीतू कपूर ने एक बार फिर ऋषि कपूर को याद करते हुए एक और पिक्चर अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की है। ये एक फैमिली पिक्चर है जिसमें हम नीतू कपूर, ऋषि कपूर और उनके दोनों बच्चों यानी रणबीर कपूर और रिद्धिमा कपूर को देख सकते हैं। साथ ही रिद्धिमा की डॉटर को भी इस पिक में देख सकते हैं। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज को लॉकडाउन में अपने आप को बिजी रखने के लिए कुकिंग करते हुए ज़्यादातर देखा जा रहा है। कई सेलिब्रिटीज अपने इंस्टाग्राम पर आए दिन सोशल मीडिया पर पोस्ट भी करते रहते हैं कि उन्होंने क्या क्या बनाया। वहीं हाल ही में एक्ट्रेस रकुल प्रीत ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट किया है। उन्होंने एक केक बनाया है। ये एक बनाना डार्क चॉकलेट केक है जिसमें बहुत सारे हेल्दी इंग्रेडिएंट्स है और ये केक बिल्कुल वीगन है। बॉलीवुड एक्ट्रेस और टीवी एक्ट्रेस मौनी रॉय अपने सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नजर आती हैं। वो आए दिन अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ अपनी तस्वीरें शेयर करती रहती हैं। हाल ही में मोनी ने सीरीज ऑफ पिक्चर्स शेयर की हैं जिसमें हम उनको टू पीस ड्रेस में देख सकते हैं। वो अपने वेस्ट फ्लॉन्ट करते हुए नजर आ रही हैं इसमें। इस कैजुअल आउटफिट में मोनी काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। मलाइका अरोड़ा ने हाल ही में अपने सोशल मीडिया पर एक थ्रो बैक वीडियो शेयर की है। इस वीडियो में हम मलाइका को बीच पर डांस करते देख सकते हैं। वेल, डांस करते वक्त मलाइका ने कुछ ऐसे मूव्स किए जो काफ़ी ज़्यादा क्रेजी और फनी लग रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा खुश है। मलाइका ने वाइट कलर का टॉप और स्कर्ट पहना है जिसमें वो काफ़ी अच्छी लग रही हैं। वेल, वो ढंग से तो नज़र नहीं आ रही हैं, लेकिन उनका छोटा सा डांस देखकर ऐसा लग रहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा मज़े कर रही हैं।
आज के लिए इतना ही। बॉलीवुड के लेटेस्ट न्यूज और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.